क्या आप भी सोच रहे हैं मैं इतनी सारी रेड चिली का क्या करने वाली हूँ? तो ये आपको रेसिपी में पता चलेगा। एंड तक देखिएगा। एरोमेटिक कुकिंग को अब तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर हम ले रहे हैं एक से दो टमाटर, उसको बारीक चॉप कर लेना है। साथ ही साथ तीन से चार मीडियम या बड़े साइज़ के प्याज जिसको बारीक चॉप कर लेंगे। चॉपर की हेल्प से भी चॉप कर सकते हैं। यहाँ ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है जिसको आप इस तरह से पीसेस में कट कर लेंगे। सारी ही तैयारी पहले ही करके रख लेंगे तो इजी होगा बनाना। कुछ खड़े मसाले ले लेंगे यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसके साथ हमने लिया है यहाँ पे कर्ड, मटर, साथ ही साथ अदरक लहसुन का पेस्ट, इसके साथ में बारीक कटा हुआ आपका टमाटर और इसके साथ अदरक लहसुन का पेस्ट आप देख ही चुके हैं। यहाँ पर हमने बारीक कटी हुई प्याज ली है और लहसुन ले लिया साबुत और ग्रीन चिली स्लिट कर लेनी है। कुछ मसाले जैसे कि ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला और मिर्ची पाउडर मैंने लिया, धनिया पाउडर लिया है। बाकी मसाले आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। इसमें पानी डालकर पंद्रह मिनट के लिए, दस मिनट के लिए सोख करके रख दीजिएगा। इससे बहुत बेहतरीन टेस्ट आता है। अब एक हांडी या फिर कढ़ाई ले लीजिएगा, उसमें सारे ही खड़े मसाले आप ऐड कर दीजिएगा और अच्छे से भून लीजिएगा, जिसमें कि आप ले सकते हैं ज़ीरा, कसूरी मेथी और कुछ खड़े मसालों में जायफल या फिर जावित्री और तेज़पत्ता, दालचीनी भी ले लीजिएगा। और इसमें अदरक आप चाहें तो पहले भी बारीक काट के डाल सकते हैं, पर लहसुन ज़रूर डाल दीजिएगा। साबुत लहसुन से बहुत बेहतरीन टेस्ट आता है। जब इसमें अच्छे से बर्न हो जाए ना, उसके बाद ही आप इसको बनाएंगे। थोड़ी सी हींग डाल दीजिएगा, फिर अदरक लहसुन के पेस्ट को इसी में भून लीजिएगा। इस तरह से ये वाली स्टेप फॉलो करने के बाद में आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे और इस तरह से आपकी रेसिपी में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन टेस्ट आता है, अरोमा बहुत अच्छा आता है। तो जैसे कि नाम ही चैनल का है एरोमेटिक कुकिंग, तो खुशबू आनी तो लाजमी है। यहाँ पर बारीक कटा हुआ हमने ले लिया प्याज। आप दरदरा पिसा हुआ प्याज भी ले सकते हैं, बट बारीक कटे हुए प्याज के साथ ये रेसिपी बनाते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आपकी रेसिपी घर पर बनती है और बहुत लजीज लगती है। इस तरह से इसको बहुत देर तक भूनते रहना है, बीच-बीच में स्टिर करते रहेंगे और बेहतर होगा इसमें आप हल्का सा सॉल्ट ऐड करके इसको ढक कर रख दीजिएगा। मैं इसमें सॉल्ट ऐड करके इसको ढक कर रख दूँगी लगभग पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर। इसको आप बीच में स्टिर भी कर सकते हैं और बहुत बेहतरीन बनती है। मैं गारंटी लेती हूँ इस बार इस बात की कि आप इसको बनाएंगे ना, आपको मज़ा आ जाएगा। तो इस तरह की रेसिपीज़ को आप वीकेंड पर ट्राई कर सकते हैं, संडे में ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने इसको देखिए बीच में ओपन करके देखा हो, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई है हमारी प्याज। ऑयल बहुत ज़्यादा आप चाहें तो इसमें ऐड कर लीजिएगा, बट मैंने ट्राई किया है कि जितना कम हो सके उतना रखना है, बट फिर भी आज थोड़ा ज़्यादा ऑयल इसमें पड़ गया है। तो यहाँ पर अच्छे से प्याज भुनने के बाद में हमने इसमें टमाटर ऐड कर देने हैं। टमाटर बारीक चॉप किए हुए या फिर दरदरे ले सकते हैं आप पिसे हुए।
इसके साथ ही थोड़ा सा सॉल्ट हम और ऐड करके इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और आपको इसको कवर करके फिर से आपको 10 मिनट के लिए, अगर धीमी आंच पर रख रहे हैं तो या 5 मिनट के लिए रख दीजिएगा। देखिए इस रेसिपी में आपको पेशेंस चाहिए होंगे, अगर बहुत लजीज रेसिपी चाहिए ना <laughs> तो इस तरह से बनाइएगा। तो एक तरफ हमने ले लिया बटर और थोड़ा सा ऑयल, ताकि ऑयल के साथ में बटर जलता नहीं है। इस तरह से एक पैन, नॉन स्टिक पैन या फिर कोई भी घर में जो पैन यूज़ करते हैं उसको ले लीजिएगा। यहाँ पर पनीर के पीसेस हमने लिए हैं, ये पैकेट वाला पनीर है, आपके पास फ्रेश मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर या फिर हल्दी डालकर इसको अच्छे से इस तरह से सौते कर लीजिएगा। इस तरह से ये टॉस हो जाएगा, सिक जाएगा तो बहुत बेहतरीन टेस्ट के साथ साथ कलर भी आता है, जो कि आपको देखने में बहुत अच्छा लगता है और टेस्टी भी लगता है। इस तरह से आप इसको अच्छे से भून लेंगे। देखिए अच्छे से दोनों तरफ से सिक जाएगा, तब तक आप इसको स्टर करते रहेंगे। तो इस रेसिपी को बनने में लगभग आपके लग जाते हैं 45 मिनट्स और ज़्यादा भी लग सकते हैं अगर आप इतने पेशेंस के साथ बनाओगे तो। यहाँ पर हमने ले लिया फ्रोज़न मटर, फ्रेश मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है। इसको भी हम इसी के साथ में सेक लेंगे। इस तरह से ये अच्छे से सिक जाएगी, तब तक हम दूसरी चीज़ें चेक कर लेंगे कि आपका मसाला जो एक तरफ पक रहा है उसको आप चेक करके देख लेंगे। इसको हम सिकने देंगे थोड़ी सी देर के लिए, क्योंकि हमने मटर अभी ऐड किया है। तो देखिएगा मैंने ट्राई किया है कि जितना कम ऑयल के साथ ये रेसिपी बन जाए उतना अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो मसाले सोक करके रखे थे, जिसमें कि आपका हल्दी था, ज़ीरा पाउडर था, धनिया पाउडर था और मिर्ची पाउडर था, वो हमने इसमें ऐड कर दिया है। तो येलो मिर्च चिली पाउडर मैंने यूज़ किया था, बट आप इसमें रेड चिली पाउडर या फिर कश्मीरी लाल मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिएगा, जो कि बोल में अभी तक मसालों में बचा था, मैंने ऐड कर दिया है और इसको हम अच्छे से चला देंगे। नमक हम ऑलरेडी ऐड कर चुके हैं, इसीलिए हम यहाँ पर थोड़ा सा नमक चेक कर लेंगे या फिर अकॉर्डिंगली आप ऐड कर दीजिएगा। इसमें हमने स्लिट की हुई मिर्ची डाल दी है और यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। टोटली ऑप्शनल है, बट इससे कलर बहुत अच्छा आता है और इसमें ज़्यादा तीखापन नहीं होता है, इसलिए हमने इसको ऐड करके इस तरह से देखिए चला दिया है। स्टर कर देना है और इसको अगेन पाँच से दस मिनट के लिए ढककर रख दीजिएगा, जिससे कि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और मसाले अच्छे से पक जाएँगे। जब मसाले अच्छे से पक जाएं, आप इसमें ऐड कर दीजिएगा कर्ड। आधा कटोरी, बड़ी कटोरी ले रहे हैं तो आधा कटोरी लीजिएगा, छोटी कटोरी ले रहे हैं तो एक छोटी कटोरी लेकर कर्ड इसको जब तक चलाइएगा जब तक इसमें एक बॉयल आ नहीं जाए अगेन, क्योंकि ये फट जाएगा, फिर आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर वाली ग्रेवी यहाँ पर नहीं मिल पाएगी। तो क्या आपको पता लग रहा है कि ये आपने ग्राइंड किया है? नहीं, नहीं ना, क्योंकि ये इतना ज़्यादा हमने पकाया है और इतना पेशेंस के साथ हमने इसको कुक किया है कि बहुत टेस्टी बनेगा। और इस मसाले को हम इतना कुक कर लेंगे, बाद में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। देखिएगा आप इसको पाँच मिनट बाद हमने फिर से चेक किया और इस तरह से मसाले हमारे बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। <laughs> तो मैं तो यहाँ सामने हूँ इसलिए मुझे पता चल रहा है, तो आप लोग आ, मैं इमेजिन कर सकते हैं कि यहाँ पर कितना अच्छा सा टेस्ट और फ्लेवर मुझे आ रहा होगा। तो यहाँ पर मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हमने जो सेका था पनीर को, साथ ही साथ मटर को हम इसमें मिक्स कर देंगे। अच्छे इसको मिक्स कर लीजिएगा अच्छे से और सॉल्ट अब as per the taste add करिएगा।
आप इसमें गरम मसाला पाउडर इस टाइम पर भी ऐड कर सकते हैं और at the end of the recipe भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह की बेहतरीन रेसिपीज़ मैं आपके लिए और लाने वाली हूँ, जो कि आपको दिवाली सीज़न में बड़ी काम आने वाली हैं। तो इसको सेव कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दिवाली पर गेस्ट भी आते हैं और आप घर में भी ऐसे रेसिपीज़ बनाते हैं उस टाइम पर, क्योंकि अब बच्चे हॉस्टल से आ रहे होते हैं, कॉलेज की छुट्टियाँ हो रही होती हैं, स्कूल की छुट्टियाँ होती हैं, तो अब सोचते हैं हर दिन कुछ ना कुछ अच्छा बनाया जाए। तो हमने पानी के साथ इसको ऐड कर दिया था। अब आपको जितनी कंसिस्टेंसी चाहिए उतना पानी ऐड कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर करीबन एक गिलास पानी इसमें ऐड किया था और इसके साथ सारा ही पनीर और देखिए मटर हमने अच्छे से पका लिया। एक बॉयल आ गया। अगेन इसको पाँच मिनट के लिए ढक के रख दीजिएगा और इसको फिर से पका लीजिएगा। जितना इसको देर पका लेंगे आप फिर से उतना अच्छे से ये खुशबू देगा और उतना अच्छा लजीज ये बनकर तैयार होगा। तो लास्ट में आपको एक तड़का और बाकी है जो कि बहुत लजीज टेस्ट देगा। इसको आप पूरी पराठा के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए फेस्टिव सीज़न पे बहुत ही बेहतरीन टेस्टी रेसिपीज़ आपके लिए आने वाली हैं। जल्दी से एरोमेटिक कुकिंग को इसलिए फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और इस रेसिपी को सेव कर लीजिए। यहाँ पर हमने बटर को हीट करके उसमें कसूरी मेथी और कश्मीरी लाल मिर्च का तड़का लगा दिया है। अब इसमें बटर ज़्यादा ले लीजिएगा, मैंने थोड़ा कम बटर लिया था, ज़्यादा ऑयल पहले ही हो चुका है, इसको ज़्यादा हम नहीं रखेंगे। इसको ज़्यादा तड़का लगाएंगे तो अच्छे से देखने में कलर टेम्पटिंग लगेगा। धनिए के साथ गार्निश कीजिएगा और इस अमेजिंग सी रेसिपी को इस बार ज़रूर फेस्टिव सीज़न में ट्राई कीजिएगा। इसको आप पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं और बहुत बेहतरीन लगती है। तो इसको आप पुलाव के साथ भी कर सकते हैं इंजॉय। और मेहमानों को खिलाइएगा तो सच में आपकी इतनी तारीफ़ करेंगे ना कि आपको बस मज़ा ही आ जाएगा। तो इस तरह से रेसिपीज़ हमने शेयर किया। आज हमने मालाबार पराठा के साथ में इसको सर्व किया है। तो मैं तो चली इसे इंजॉय करने, आप जब तक इसको बनाने की कोशिश के लिए सेव कर लीजिए, शेयर कर दीजिएगा रेसिपी को। अच्छी लगे रेसिपी तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरह की अमेजिंग रेसिपीज़ फेस्टिव सीज़न में आ रही हैं आपके लिए, तो सेव कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए।